हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नॉन इन्वर्टिंग समिंग एम्पलीफायर की। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पर दो इनपुट voltages लगाए गए हैं, V A and V B. ये हमारा फीडबैक लूप हो गया, नेगेटिव फीडबैक। तो यहाँ हमें फाइनल आउटपुट इक्वेशन अगर निकालनी है तो हम लोग यहाँ सुपरपोजिशन थ्योरम का इस्तेमाल करेंगे। हमारे आउटपुट वोल्टेज की इक्वेशन क्या बनेगी? आउटपुट वोल्टेज की इक्वेशन बनेगी one plus R F by R one into V one. अब वी वन कहाँ का वोल्टेज है? वी वन इस पॉइंट का वोल्टेज है। तो इस पॉइंट का वोल्टेज डिफरेंट होगा क्योंकि यहाँ पर दो डिफरेंट voltages ऐड कर रहे हैं। तो उस वी वन को फाइंड आउट करने के लिए हमें सुपरपोजिशन थ्योरम लगाना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करें, दो केसेस कंसिडर करेंगे। पहले एक बार वी ए प्रेजेंट होगा और दूसरे केस में वी बी प्रेजेंट होगा। तो हम वी वन को क्या लिख सकते हैं? V one dash plus V one double dash, दो केसेस के लिए। तो पहले केस की इक्वेशन क्या आएगी हमारे पास? R B upon R A plus R B into V A. तो ये कैसे आया? ये वोल्टेज डिवाइडर रूल से आया, V D R. V D R तो आप सबको पता होगा। तो वी डी आर का इस्तेमाल करके हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। तो अभी हम सेकेंड केस के लिए क्या हम लोग कंसिडर करेंगे? सिर्फ वी बी हमारे सर्किट में है ऐसा हम लोग कंसिडर करेंगे। तो उस केस के लिए हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी? R A upon R A plus R B into V B. तो ये दो इक्वेशन तो हमारे पास आ गई। तो हमें फाइनल वी वन की वैल्यू निकालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा? इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा। ऐड करने पर हमारे पास क्या आएगा? R B into V A upon R A plus R B plus R A into V B upon R A plus R B. यहाँ तक क्लियर है। तो हम लोग यहाँ पर क्या कंसिडर कर रहे हैं कि आर ए और आर बी की वैल्यू इक्वल है। अगर ये अगर ये हम लोग कंसिडर करते हैं तो हमें यहाँ की मॉडिफाइड इक्वेशन क्या मिलेगी? V A by two plus V B by two, मतलब V A plus V B by two. तो ये वी वन की वैल्यू हम लोग फाइनल वी आउट के इक्वेशन में पुट करेंगे। हमारी वी ओ की इक्वेशन क्या थी? One plus R F by R one into V one, और वी वन की वैल्यू हमें मिली V A plus V B by two, तो वो हमने यहाँ पर पुट कर दी। अभी अगर फर्दर हम कंसिडर करें कि आर एफ और आर वन की वैल्यू इक्वल है तो हमें क्या मिलेगा? आर एफ और आर वन कैंसिल हो जाएंगे, वन प्लस वन टू बनेगा, और ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा। तो हमें फाइनल आउटपुट वोल्टेज की इक्वेशन क्या मिलती है? V A plus V B. तो यही हमारा डिज़ायर्ड आउटपुट था ना। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो नॉन इन्वर्टिंग समिंग एम्पलीफायर का कैलकुलेशंस है वो काफ़ी डिफिकल्ट है। इन्वर्टिंग समिंग एम्पलीफायर के लिए तो हमने तीन सोर्सेज कंसिडर किए थे और हमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी थी आउटपुट इक्वेशन लाने के लिए। लेकिन यहाँ पर हमें दो सोर्सेज के लिए इतनी मेहनत करनी पड़ रही है। तीन सोर्सेस हम लोग कंसिडर करेंगे तो उसका इक्वेशन और बड़ा होगा।
तो ये सिर्फ कंपैरिजन वाली बात थी, इसमें और कुछ नहीं है। इसके सिमुलेशन का वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है, मैं उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं।